हेलो नमस्कार, जय हिंद। SSC JE जूनियर इंजीनियर के लिए भर्ती आ चुकी है, इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। तो इसके बारे में क्या क्या जानकारी है, संपूर्ण जानकारी आपका प्रोवाइड कराएंगे। वीडियो में बने रहें, वीडियो को शेयर कर दें, लाइक भी कर दें वीडियो को, और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। ये नोटिस आपको सामने को दिख रहा है, junior engineer civil mechanical and electrical examination 2024 online application begin के प्रारंभ की डेट है। ऑनलाइन आप कब तक कर पाएंगे? 28 मार्च 2024 से 18 अप्रैल 2024 तक आप ऑनलाइन कर पाएंगे। पेमेंट के लिए आप एक दिन एक्स्ट्रा कर सकते हैं, यानी कि ऑनलाइन जो है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन की लास्ट डेट जो है कि 18 तक ही होगी, 11 पीएम तक। पेमेंट एक दिन एक्स्ट्रा कर पाएंगे, 19 तक आप पेमेंट कर पाएंगे, 11 पीएम तक, ये उन्नीस ग्यारह पीएम तक, उन्नीस डेट तक, यानी कि 24 घंटे एक्स्ट्रा आपको मिल जाएगा पेमेंट करने के लिए। बाकी <clears throat> अगर कुछ त्रुटि हो जाती है तो त्रुटि में करेक्शन के लिए बाईस चार से तेईस चार, बाईस चार दो हज़ार चौबीस से तेरह तेईस चार दो हज़ार चौबीस ग्यारह पी एम तक का समय आपको करेक्शन के लिए मिल जाएगा। बाकी सीबीटी यानी कि computer based test CBT one के लिए, यानी कि प्री के लिए सीबीटी वन के लिए, पेपर वन के लिए सीबीटी चार छः दो हज़ार चौबीस से लेकर छः छः दो हज़ार चौबीस तक का डेट निर्धारित किया गया है। इसी डेट के बीच आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, एग्जामिनेशन आपका होगा। Tentative schedules for best computer paper two, paper two के लिए जो सीबीटी होगा ये भी सीबीटी होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, तो टू बी कंटिन्यूड आगे आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। अभी इसके बारे में बताया नहीं गया है। बाकी इस बारे में किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। देखिए इसके लिए एज रिलैक्सेशन की बात करें तो for, for the post of which the age limit up to thirteen years, candidate must have born either than two eight उन्नीस सौ चौरानवे से और not later than eight आठ एक आठ दो हज़ार छः, टू आठ उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर एक आठ दो हज़ार छः के बीच आपका जन्मतिथि होनी चाहिए। जन्म उसके बाद इसके लिए बत्तीस वर्ष है जो दो आठ उन्नीस सौ बानवे से एक आठ दो हज़ार छः, इसके लिए आपको अपर एज में छूट भी दी जाएगी। एस सी एस टी के लिए पाँच वर्ष, ओ बी सी के लिए तीन वर्ष, P W D B D के लिए दस वर्ष और P W B D O B C में है तो तेरह वर्ष और S C S T P W B D है तो पंद्रह वर्ष की छूट मिल जाएगी। ई एस एम के लिए तीन वर्ष डिडक्टन, डिडक्शन के बाद तीन वर्ष की छूट दी जाएगी। उसके बाद इस प्रकार से आपको छूट दे दी जाएगी। आगे बात करते हैं इसके संबंध में। इसके संबंध में कौन कौन सा डिपार्टमेंट में इसके लिए पोस्ट आई है इसके बारे में अगर बात कर लेते हैं तो बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में सिविल, सिविल या इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए एप्लीकेशन आई है। इसके लिए B BTech degree related और diploma in related within two years experiment, यानी कि बी बीटेक डिग्री होनी चाहिए, बी की अथवा बीटेक की, और डिप्लोमा या फिर डिप्लोमा होना चाहिए दो वर्ष के अनुभव के साथ। सेंट्रल पब्लिक वर्क पीडब्ल्यूडी में, सीपीडब्ल्यूडी में सेंट्रल पब्लिक वर्किंग डिपार्टमेंट यानी कि सीपीडब्ल्यूडी।
इसमें आपको सिविल या इलेक्ट्रिकल्स या मैकेनिकल्स के लिए engineering diploma in related trade से संबंधित ट्रेड से आपका इंजीनियरिंग डिप्लोमा होना चाहिए। Central water and power research station civil या इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल डिग्री होनी चाहिए इंजीनियर डिप्लोमा रिलेटेड सब्जेक्ट से। Central war commission C W C विभाग में सिविल या मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए इंजीनियरिंग डिग्री या डिप्लोमा इन रिलेटेड ट्रेड्स होना चाहिए, संबंधित ट्रेड्स में इंजीनियरिंग डिग्री, डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए। Directorate of quality assurance नवल्स, इसमें इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल के लिए डिग्री इन रिलेटेड ट्रेड्स होना चाहिए अथवा diploma in related within two years experiment experience. Farakka barrage project में सिविल या इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के लिए engineering diploma in related trades होना चाहिए। मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस एमईएस के लिए सिविल या इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल की इंजीनियरिंग है, जिसमें degree in related trade, related trade से संबंधित ट्रेड से डिग्री होना चाहिए अथवा engineering diploma in related trades within two years experience, दो ईयर्स एक्सपेरिमेंट एक्सपीरियंस के साथ इंजीनियरिंग डिप्लोमा होनी चाहिए आपके पास। या NTRO national technical research organisation NTRO में सिविल इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर की है, जिसमें इंजीनियरिंग डिप्लोमा इन रिलेटेड संबंधित ट्रेड से इंजीनियरिंग या डिप्लोमा आपके पास होनी चाहिए। तो इस प्रकार के आप इसके अंतर्गत आते हैं। आप इसके इतने क्वालिफिकेशन जितनी डिमांड की गई उतना क्वालिफिकेशन रखते हैं, तो आप इसके लिए जो उचित समझे उसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन आवेदन कर सकते हैं। किसी प्रकार की त्रुटि समझ में आती है, किसी प्रकार की समस्या समझ में आती हो तो आप हमसे हेल्प ले सकते हैं। और इस हेल्प के लिए आप कमेंट बॉक्स में आंसर कर, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं अथवा आप हमारे WhatsApp number 7351237891 इस पर व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। हम जितना जल्दी हो सकेगा आपका जवाब आपको दे देंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलते रहे। धन्यवाद।